नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमन चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं आज 6 मई है और 6 मई के दिन हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित jawaharlal nehru के पिता motilal nehru का जन्म हुआ था। तो इनके जन्म दिवस पे इनके जीवन की कहानी, आज़ादी की लड़ाई में इनके योगदान और इनके पॉलिटिकल करियर की इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो दोस्तों, पंडित jawaharlal nehru को तो आप भली भांति जानते ही होंगे, वो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे और इतिहास की टेक्स्ट बुक्स में उनके बारे में आपने बहुत कुछ पढ़ा होगा। लेकिन आज के समय पंडित नेहरू और उनके जीवन और उनके परिवार के बारे में बहुत सी चीज़ें आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी मिल जाएंगी, जो कि काफ़ी भ्रमित करने वाली इन्फॉर्मेशन है। इसको लेकर मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि पंडित नेहरू के जीवन से जुड़ी हुई कौन सी चीज़ें अफवाहें हैं जिनका कोई आधार नहीं है, कौन सी चीज़ें तथ्यात्मक तौर पे सही हैं और कौन सी चीज़ें उनके क्रिटिसिज्म में कही जाती हैं। तो ये वीडियो आप जरूर देखिएगा, जिसको आप यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो ये देखिएगा। तो ऐसा क्यों होता है, ये सवाल भी आपके मन में आता ही होगा कि पंडित नेहरू के जीवन से रिलेटेड बहुत सी चीज़ें भ्रमित करने के लिए क्यों फैलाई जाती हैं। तो ये दोस्तों सिंपल सा फंडा है, हर राजनीति में ये होता ही है और स्पेशली भारतीय राजनीति में तो ऐसा होता ही है कि कोई जो बड़ा politician है जिसकी एक बड़ी विरासत है, सत्ता के तौर पे उसने बहुत कुछ छोड़ा है, विरासत के तौर पे एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को उसने छोड़ा है, तो उसके जो समर्थक हैं, जिस जो उसकी विरासत का भोग कर रहे हैं, वो उसके पक्ष में और उसकी तारीफ में पुल बांधेंगे बड़े-बड़े और उसको हमेशा बेहतर बताएंगे। लेकिन दूसरी तरफ उसके विरोधी भी होंगे जो कि उसके खिलाफ अफवाहें भी फैलाएंगे, प्रोपोगंडा भी चलाएंगे और उसको हमेशा क्रिटिसाइज करेंगे। तो ये तो राजनीति का हिस्सा है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। हमें एक politician जो कि हमारा राजनेता रहा है उसकी सच्ची पहचान को जानना है, उसके कैरेक्टर को जानना है, उसकी पॉलिसीज़ को जानना है, उसके आधार पर उसको क्रिटिसाइज करना है या उसको समर्थन करना है। तो ये वीडियो आप जरूर देखिएगा। अब हम जानते हैं कि motilal nehru कौन थे। jawaharlal nehru के पिता, एक लॉयर, एक activist, एक politician जो Indian National Congress का हिस्सा रहे और स्वराज पार्टी का भी इन्होंने गठन किया। Indian National Congress के दो बार ये प्रेसिडेंट भी रहे हैं, अठारह सौ, नहीं, उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर 1920 में और 1928 से लेकर 1929 में। और गे-, नेहरू गांधी परिवार जिसने भारत के इतिहास में एक लंबे समय तक गवर्न किया है, चाहे वो jawaharlal nehru हों, उसके बाद इंदिरा गांधी हों, उसके बाद भी कांग्रेस आज के समय भी चल रही है और नेहरू गांधी परिवार की उसके अंदर अभी भी क-, डोमिनेंस है उस कांग्रेस पार्टी में। तो वो जो पूरा परिवार चलता रहा है वो इन्हीं के शुरुआत यहाँ से उसकी होती है। कौन थे, कहाँ जन्म हुआ? 6 मई 1861 में आगरा उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ, कश्मीर के एक ब्राह्मण परिवार में। और अब ये एक बहुत बड़ी बात है, कई बार देखिए इनके बारे में जो अफवाह फैलाई जाती है नेहरू परिवार के बारे में, उसमें एक अफवाह ये भी होती है कि नेहरू जी जो थे वो एक मुस्लिम बैकग्राउंड से आते थे, उनके फोर फादर जो थे वो एक ग-, गयासुद्दीन नाम का एक मुस्लिम व्यक्ति था। हालांकि इससे फर्क नहीं पड़ता कि किसी का क्या रिलीजन है, लेकिन फिर भी ये अफवाह फैलाई जाती है जैसा उसमें कोई सच्चाई नहीं है, कोई आधार नहीं है। नेहरू जी के परिवार की मैं चार पीढ़ियों के आपसे बात करता हूं। नेहरू खुद पंडित jawaharlal nehru, उनके पिता गंगाधर नेहरू, और गंगाधर नेहरू के पिता जो हैं उनकी भी बात कर लेते हैं, वो कौन थे। गंगाधर नेहरू के पिता जो थे वो लक्ष्मी, लक्ष्मी नारायण नेहरू थे। तो लक्ष्मी नारायण नेहरू, उसके बाद गंगाधर नेहरू, फिर motilal nehru और jawaharlal nehru, चार पीढ़ियों की बात कर रहे हैं। सभी नेहरू थे, सभी कश्मीरी ब्राह्मण परिवार से आते थे, उनके साथ उनके संबंध भी हैं, उनके साथ उनके मैट्रोमोनियल आपको रिलेशंस भी देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ तक जब चार पीढ़ियों तक आपको कोई भी यहाँ पे Muslim नहीं दिख रहा है और कन्वर्जन का सिस्टम भी नहीं था, आप जानते हैं कि हम हिंदुइज्म में कोई कन्वर्जन का सिस्टम तो होता नहीं है, इस्लाम में कन्वर्जन का सिस्टम तो होता है कि वो दूसरे धर्म के लोग उसमें कन्वर्ट करते हैं, तो ऐसा भी कुछ नहीं था। तो गंगाधर नेहरू जो थे और इंद्राणी जो थी, ये दोनों पति पत्नी थे। इनके घर में यहाँ पे motilal nehru का जन्म होता है। और गंगाधर नेहरू जो कि motilal nehru के पिता थे, वो दिल्ली में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के अंडर कोतवाल का काम किया करते थे, पुलिस में काम करते थे। बहादुर शाह जफर की जो पुलिस थी उसमें काम करते थे। लेकिन अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई, उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद मुगल विरासत को ही हटा दिया गया, मुगल, मुगल सत्ता को ही हटा दिया गया, बहादुर शाह जफर को रंगून भेज दिया गया, तो उसकी सत्ता खत्म हो गई। तो motilal nehru को भी वो जगह छोड़ के आनी पड़ी, गंगाधर नेहरू को, सॉरी। तो गंगाधर नेहरू उसके बाद अपने परिवार के साथ आगरा जाके शिफ्ट हो गए। और ये कहा जाता है कि उसी क्रांति में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जब बहुत कुछ लूटमाट हो रही थी, तो इनके घर को भी जला दिया गया था, गंगाधर नेहरू के घर को जला दिया गया था, उनका घर लूट लिया गया था। तो उसके बाद वो आगरा जाके शिफ्ट हो गए अपने बच्चों को लेकर। इनकी दो बेटियां थी, पटरानी और महारानी, उनकी भी शादी इन्होंने कश्मीरी ब्राह्मण फैमिली में कराई है। और उनके जो बेटे थे, जो उनकी मृत्यु के बाद पैदा हुए, ये जो motilal nehru हैं, ये तो अपने पिता गंगाधर नेहरू की मृत्यु के तीन महीने बाद पैदा हुए हैं। तो चार फरवरी अठारह सौ इकसठ में गंगाधर नेहरू की मृत्यु हो गई थी। इनके पिता कौन थे? लक्ष्मी नारायण नेहरू, वो भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी में मुलाजिम थे। तो ये है नेहरू परिवार, motilal nehru, उनके बेटे jawaharlal nehru जो आगे चल के भारत के प्रधानमंत्री बनते हैं, और उनका ये बाकी परिवार जिसमें विजय लक्ष्मी पंडित और उनकी दूसरी बेटी भी हैं। तो ये तीन इनके बच्चे थे। अब इनकी आगे की फैमिली के बाद बात करेंगे, लेकिन पहले बात करते हैं एजुकेशन की और इनके अर्ली कैरियर के बारे में। तो अर्ली टाइम में ही motilal nehru को अरबिक, पर्शियन और इंग्लिश भाषा के बारे में पढ़ाया गया था। इन लैंग्वेजेस का इनको ज्ञान था, इंग्लिश का स्पेशली इनको ज्ञान था। उसके बाद ये इंग्लैंड भी गए हैं, आपको पता है, पढ़ाई करने के लिए। Government high school of Kanpur में इन्होंने शुरुआती पढ़ाई करी। उसके बाद इनके भाई जो थे उन्होंने ही इनको पाला पोसा था, क्योंकि पिता की मृत्यु तो अर्ली इनके जन्म से पहले ही हो चुकी थी, तो इनके भाई ने इनको पाला, उन्होंने ही इनको एजुकेशन में मदद करी। उसके बाद ये लॉ की प्रैक्टिसेस के लिए चले गए। मुइर सेंट्रल कॉलेज जो इलाहाबाद की है, आज के समय प्रयागराज जो बन चुका है, यहाँ पे इन्होंने अपनी लॉ की डिग्री, लॉ की पढ़ाई करनी शुरू कर दी थी, हाई स्कूल पढ़नी शुरू कर दी थी। उसके बाद अठारह सौ तिरासी में इन्होंने कोर्ट एग्जाम पास कर लिया था, हाई हाई कोर्ट एग्जाम पास कर लिया था। और उसके बाद ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में चले गए थे बैरिस्टर की पढ़ाई करने के लिए। तो अच्छे जाने माने वकील बने थे motilal nehru. और आपको पता है कि गांधी जी भी वकील थे, jawaharlal nehru भी वकील थे और बहुत सारे वकील थे उस समय जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनमें से, लेकिन motilal nehru सबसे ज़्यादा सफल वकील थे। सबसे ज़्यादा पैसा इन्होंने ही कमाया है वकील, वकालत करके। और इन्होंने वकालत की, फिर कानपुर आ गए, फिर इलाहाबाद शिफ्ट हो गए, यहाँ पे जाके इन्होंने लीगल प्रैक्टिस शुरू कर दी। आपको पता हो गांधी जी वकालत करते थे, लेकिन गांधी जी वकालत में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहे नहीं थे। उनका जो लीगल करियर है उतना सक्सेसफुल रहा नहीं, उनको ज़्यादा केसेस भी नहीं मिलते थे, लेकिन motilal nehru को बड़े बड़े केस मिलते थे और बहुत पैसा इन्होंने कमाया है। इसीलिए इन्होंने इतनी बड़ी पर्सनल फॉर्चून बनाई, इतना पैसा बनाया। कई बार आपको ये भी चीज़ें पढ़ने को मिलती है ना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे ही कि नेहरू जहाँ पढ़ते थे उस स्कूल के चारों गेट पे चार गाड़ियाँ खड़ी रहती थी, इतना पैसा था motilal nehru के पास। अब कितनी गाड़ियाँ खड़ी रहती थी, चार गाड़ियाँ आने का क्या संदर्भ है ये तो समझ में नहीं आता, लेकिन पैसा बहुत था, इसमें कोई दो राय नहीं है। motilal nehru उसके बाद वेस्ट चले गए थे ना, जब इंग्लैंड में वहाँ पे कैम्ब्रिज पढ़ने के बाद, उसके बाद वहाँ से उन्होंने अपने जीवन को भी पूरी तरह से बदल लिया। वो काफ़ी पाश्चात्य संस्कृति की तरफ चले गए, भारतीय एटीट्यूड को उन्होंने छोड़ दिया, इंडियन कल्चर को उन्होंने काफ़ी साइडलाइन कर दिया था, अपनी लाइफस्टाइल भी काफ़ी अंग्रेज़ों जैसी उन्होंने कर ली थी। लेकिन उसके बाद जब वो गांधी जी के संपर्क में आए 1920 के आसपास, तब उन्होंने अपना जो विदेशी अवतार है उसको छोड़ा और फिर भारतीयकरण की तरफ चले गए, भारतीय मॉरल को उन्होंने सपोर्ट करना शुरू कर दिया। उसके बाद motilal nehru के परिवार और उनके शादी की बात करें तो motilal nehru की दो शादियां हुई थी। पहली शादी जब हुई और उनसे जो बच्चा हुआ वो बीवी और बच्चा उनके जन्म के समय ही मृत्यु हो गई, उनकी बीवी के जो बच्चा हो रहा था उस समय ही उसकी मृत्यु हो गई। उसके बाद उनका जो भाई था नंदलाल, जिसने उनका पालन पोषण किया था, इतनी उनकी मदद करी थी, उनकी भी मृत्यु हो गई। और उनकी एक विधवा थी और सात बच्चे थे, उनको पालने की जिम्मेदारी भी अब motilal nehru के ऊपर थी। और खुद की शादी उन्होंने जो दूसरी शादी करी थी जिससे नेहरू, jawaharlal nehru पैदा हुए हैं और उनकी दो बहनें पैदा हुई हैं, उनकी भी जिम्मेदारी थी। और उस समय सिर्फ 25 साल के थे, लेकिन उनके पास अच्छा खासा पैसा था, सक्सेसफुल हो चुके थे बैरिस्टर की पढ़ाई के बाद। उसके बाद उन्होंने दूसरी शादी की स्वरूप रानी कोल से अठारह सौ नवासी में उन्होंने शादी की, जिनसे उनको एक बेटा हुआ jawaharlal nehru, दो बेटियां हुई, एक थी विजय लक्ष्मी पंडित और दूसरी थी कृष्णा नेहरू। ये इनके यहाँ पे जन्म हुआ इन तीन बच्चों का, जो कि आगे चल के भारतीय राजनीति में बड़े पॉलिटिकल फिगर भी बनेंगे। उसके बाद क्या होता है, motilal nehru ने जब लॉयर के एग्जामिनेशन पास कर लिए थे अठारह सौ तिरासी में, फिर वो कानपुर आ गए। इसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। उन्होंने ब्रिटिशर्स के साथ भी काम किया है, उन्होंने भारतीयों के भी केसेस लिए हैं और खूब पैसा कमाया है। उसके बाद ये खूब इंग्लैंड जाते थे, यूरोप की बहुत सारी यात्राएं करते थे, बहुत बार इनके वहाँ पे केस होते थे, सक्सेसफुल लॉयर थे। तो उसकी वजह से जो कश्मीरी ब्राह्मण कम्युनिटी थी वो इनसे नाराज़ रहती थी। इसका क्या कारण था? आपको मैंने एक बड़े मैथमेटिशियन की कहानी बताई थी, रामानुजम की। रामानुजम एक तमिल ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते थे। उनके जीवन में भी यही दुविधा थी और इनके जीवन में भी, हालांकि इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, उनको बहुत फ़र्क पड़ा।
उस समय की जो ब्राह्मण फैमिली थी, Hindu ब्राह्मण फैमिली, उनमें कुछ एक इस तरह का कस्टम था, इस तरीके की ऑर्थोडॉक्स मेंटलिटी थी कि कोई आदमी अगर ओशियन को पार कर देता है, समुद्र को पार करके किसी दूसरे देश जाता है तो वो अशुद्ध हो जाता है, उसका धर्म भ्रष्ट हो जाता है और अगर वो वापस आता है तो उसको प्रायश्चित करना पड़ता है, उसको रिफॉर्मेशन करना पड़ता है, तभी उसको उस जाति में फिर से एंट्री मिलती है। लेकिन motilal nehru जो इतने वेस्टर्न हो चुके थे, इतने मॉडर्न हो चुके थे, वो इस बात में कहाँ मानने वाले थे। उन्होंने इस चीज़ को करने से मना कर दिया, जिसकी वजह से कश्मीरी ब्राह्मण फैमिली जो थी, कम्युनिटी थी वो, वो इनको क्रिटिसाइज़ करती थी, इनको नाराज़ थी इनसे बहुत ज़्यादा। तो ये भी इशू है और ये भी इनके बारे में इंफॉर्मेशन आपको मिलती है। उसके बाद बात आती है, इसके बाद ये board of director of the Leader बने। द लीडर नाम का एक डेली पब्लिकेशन था, उसमें इलाहाबाद का था ये लीडर, इसका नाम द लीडर था और ये लीडिंग पब्लिकेशन था, इसके डायरेक्टर बने। उसके बाद इन्होंने एक और खुद का डेली न्यूज़पेपर स्टार्ट किया जिसका नाम था द इंडिपेंडेंट। इसमें इन्होंने लीडर के बराबरी में ही इन्होंने खड़ा कर दिया था, तो इसमें भी इनको काफ़ी पैसा कमाया, काफ़ी सारे आर्टिकल्स आए। ये इनका स्वराज भवन है, स्वराज भवन भी जो है इन्हीं का, इन्होंने अपनी वेल्थ से बनाया था, इतना पैसा था इनके पास, जो इनमें गांधी परिवार, nehru gandhi परिवार रहा है आने वाले समय में। उसके बाद पॉलिटिक्स में एंट्री कब होती है? Indian National Congress का फॉर्मेशन तो आप जानते हैं कि अठारह सौ पचासी में हो चुका था। उसके बाद इसमें दो तरीके के धड़े थे, एक मॉडरेट ग्रुप था, एक एक्सट्रीमिस्ट था, मतलब नरम दल और गरम दल। इसमें कांग्रेस के अलग-अलग लोगों की अलग-अलग विचारधारा थी। नरम लोग दल के नेता ये कहते थे कि हमें डोमिनियन स्टेटस भी मिल जाए तो चलेगा, हमें आज़ादी को धीरे-धीरे करके लेना है, हमें उनसे दरख्वास्त करनी है। और एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप जो था वो कहता था कि लड़के लेंगे आज़ादी, जिसमें लाल बाल पाल वगैरह आते थे। तो इस इन्होंने कौन से ग्रुप को चुन, चुना? मॉडरेट ग्रुप को, नरम दल को, जिसके नेता थे गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। इन लोगों को इन्होंने ज्वाइन किया और Indian National Congress का हिस्सा बन गई। उसके बाद ये इलाहाबाद ब्रांच में होम रूल लीग जब स्टार्ट करी थी यानी बिसेंट, उसको भी इन्होंने एक बार उसकी भी अध्यक्षता करी है। उसके बाद धीरे-धीरे आपको पता है कि ये जो बंगाल विभाजन हुआ था, उसके बाद उन्नीस सौ में नौ में मोरले मिंटो आया था, फिर मॉन्टेस जो रिफॉर्मेशन आए थे, काफ़ी सारे रिफॉर्म्स जब आए और ब्रिटिशर्स की जो नीयत थी वो ख़राब लगने लग गई, तो काफ़ी सारे नरम दल के नेता भी गरम दल की तरफ शिफ्ट हो गए थे और कांग्रेस का फिर से रीयूनिफिकेशन हो गया था। और कांग्रेस के कई सारे लोग जिसमें motilal nehru भी थे, उन्होंने भी अब मॉडरेट फंक्शन को छोड़ के वो रेडिकल रिफॉर्म्स की तरफ बात करने लग गए कि अब हमें रेडिकल रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है, अंग्रेज ऐसा तो नहीं मान रहे हैं। लेकिन उसमें भी वो हिंसा की बात नहीं कर रहे थे, अभी भी वो कॉन्स्टिट्यूशनल मीन की बात कर रहे थे, लॉ के रास्ते वो कहते थे कि हमें आज़ादी मिलेगी, यही हमारा तरीका है। 1920 के दशक में आप जानते हैं कि गांधी जी बहुत ज़्यादा एक इन्फ्लुएंशियल फिगर बन चुके थे पूरे भारत में, और उस समय उन्होंने वेस्टर्न कल्चर को छोड़ के इंडियन कल्चर को फिर से अपना लिया। उसके बाद आप जानते हैं कि नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट भी शुरू हो चुका था और इसमें ये भी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे थे, इनके बेटे jawaharlal nehru भी पार्टिसिपेट कर रहे थे, दोनों को जेल भी हुई। उसके बाद आप जानते हैं कि चोरा चोरी कांड होने के बाद गांधी जी ने नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट को अबोलिश कर दिया था, हटा दिया था कि वो अब असहयोग आंदोलन नहीं चलाएंगे। इसकी वजह से बहुत सारे लोग जो है नाराज़ हो गए थे गांधी जी से, बहुत सारे लोग हो गए थे, जिसमें भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और ये जो धड़क था जो क्रांतिकारियों का, चंद्रशेखर आज़ाद वगैरह इनका ग्रुप, ये भी नाराज़ थे। उसी तरीके से Motilal Nehru भी नाराज़ थे। Motilal Nehru ने इस समय कांग्रेस को छोड़ दिया और अपनी खुद की पार्टी बनाई, स्वराज पार्टी, सी आर दास के साथ मिलकर इन्होंने ये पार्टी बनाई। उसके बाद ये सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के 1923 में मेंबर बने, लीडर ऑफ अपोजिशन बने। इस तरीके से इन्होंने काम किया। और इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट काम था जिसके लिए इनको याद रखा जाता है वो है नेहरू रिपोर्ट। हमेशा याद रखिएगा, नेहरू रिपोर्ट की जब भी बात आती है तो उसकी अध्यक्षता jawaharlal nehru ने नहीं, Motilal Nehru ने की थी। और ये किस तरीके की रिपोर्ट थी, क्यों क्यों बनाई गई थी? तो जब साइमन कमीशन का विरोध किया गया था, साइमन गो बैक के नारे लगे थे, जिसमें लाला लाजपत राय की भी मृत्यु हो गई थी, मार दिया गया था उन्होंने, उनको लाठीचार्ज करके अंग्रेजों ने उनको मारा, बहुत सी चीज़ें हुई थी और पूरा कांग्रेस और पूरा देश साइमन कमीशन का विरोध कर रहा था। साइमन कमीशन क्या था? सात मेंबर की एक टीम थी जो ब्रिटिशर्स ने भेजी थी, जिसमें कोई भारतीय नहीं था और वो भारत में नया कॉन्स्टिट्यूशन और नए तरीके से रिफॉर्म लाने की बात कर रहा था। तो भारतीयों को ब्रिटिशर्स ने चैलेंज किया कि देखिए हमारी कम्युनिटी को, हमारी कमेटी को आपने इतना क्रिटिसाइज किया है, तो हम आपको चैलेंज करते हैं कि आप कोई ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम करके दिखाओ जिस पे आप सब लोग एग्री हो, कांग्रेस और मुस्लिम लीग और सभी नेता आपके एग्री हो, आप कर ही नहीं पाओगे। तो इस चैलेंज को Indian National Congress और भारतीय नेताओं ने स्वीकारा और चैलेंज को स्वीकार करने के बाद एक रिपोर्ट तैयार करी गई और इस रिपोर्ट के जो चेयरमैन थे वो थे Motilal Nehru. इस रिपोर्ट में पूरी तरीके से बहुत सारी चीज़ें कही गई। रिपोर्ट में क्या कुछ कहा गया, देखिए रिपोर्ट में आपको दिखाता हूँ, थोड़ी सी आपको उसका दिखाता हूँ, जिसमें ये कहा कि साइमन कमीशन जो है इसको रिजेक्ट किया गया। उसके बाद इन्होंने ये कहा गया कि देखिए इसमें ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी। इसमें ऑफिशियल लैंग्वेज का, डोमिनियन स्टेटस की बात करी गई थी कि भारत को डोमिनियन स्टेटस दिया जाए, भारत की अपनी खुद की पार्लियामेंट हो, इसमें हमारे लोगों का एक तरह से रिप्रेजेंटेशन हो, बहुत सारी चीज़ें कही गई, जिसमें टोटल मिला के 22 चैप्टर थे और 87 आर्टिकल्स थे। पूरा लीगल स्टाइल में इन्होंने लिखा था और फंडामेंटल राइट्स की भी बात करी थी, ह्यूमन राइट्स की भी बात करी थी, सब कुछ इन्होंने किया। ब्रिटिशर्स ने इनको चैलेंज दिया था, इन्होंने चैलेंज पूरा किया, लेकिन ब्रिटिशर्स ने इन रिकमेंडेशंस को मानना मना कर दिया, नेहरू रिपोर्ट को मानने से बिल्कुल मना कर दिया। इस नेहरू रिपोर्ट की मैं पूरी आपको अलग से वीडियो भी प्रोवाइड करूंगा जल्दी ही। उसके बाद नेहरू रिपोर्ट बंद कर मना करने के बाद 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट भी शुरू हो गया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया था, उसमें भी Motilal Nehru ने बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया। उसके बाद इन्होंने आनंद भवन जो है ये बना दिया था। आनंद भवन आप जानते हैं कांग्रेस पार्टी के लिए एक इंपॉर्टेंट जगह थी, हेडक्वार्टर था इनका लिए, हेडक्वार्टर की तरह इस्तेमाल करते थे ये। उसके बाद हेल्थ वगैरह ख़राब होने लग गई धीरे धीरे और इन्होंने अपना मूवमेंट में पार्टिसिपेशन कंटिन्यू रखा। बाद में गुजरात में जाके गांधी जी के साथ इन्होंने सॉल्ट सत्याग्रह में भी पार्टिसिपेट किया, लेकिन फाइनली 6 फरवरी 1931 को इनकी मृत्यु हो गई। काफ़ी सारी बार ये जेल भी गए हैं, लेकिन हेल्थ इश्यूज थे इनके, तो इस समय इनकी 1931 में मृत्यु हो गई। तो होपफुली आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। Motilal Nehru के जीवन के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन जो मिली है उससे आप खुश होंगे।
और मेरा मानना है एक बात, कई लोग जो हैं क्रिटिसाइज़ करते हैं। देखिए, मैं जब वीडियो बनाता हूं तो मेरा पर्पज़ यही होता है कि एजुकेशनल पर्पज़ से रहे, किसी तरीके का पॉलिटिकल उसमें किसी तरीके से इंक्लाइमेंट ना रहे। जब मैंने नेहरू के बारे में वीडियो बनाया, फिरोज़ गांधी के बारे में वीडियो बनाया, तो लोग कहने लग गए आप कांग्रेसी हो। जब मैंने वीडियो बनाया आर्यन इन्वेजन थ्योरी के बारे में, तो कुछ लोग कहने लग गए आप आरएसएस से हो। तो मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं ये वीडियोज़ बनाता रहूँगा। आपको कैसे लगे, जो लोग न्यूट्रल होकर देख रहे हैं वो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। So thank you so much for watching this video. Have a good day, see you next class.